इस वीडियो में उदाहरण 25 का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, वर्गमूल ज्ञात कीजिए। देखिए इसको हल करने से पहले कुछ अन्य उदाहरण लेके इसके बेसिक कंसेप्ट को समझाने का कोशिश करते हैं। तो देखिए देखिए जैसे दो से आठ को भाग देंगे तो क्या करते हैं, दो का कितना बार पढ़ते हैं, यानी दो का पहाड़ा चार बार पढ़ते हैं, दो चौके आठ। तो ये दोनों क्या होता है, गुना होता है, ठीक है, यानी दो गुना चार ये आठ हो गया, ठीक है। तो देखिए पच्चीस का वर्गमूल निकालेंगे तो देखिए इसको किससे भाग देंगे, तो देखिए इसको ऐसे भाग नहीं दे सकते हैं दो से, ठीक है, दो से या चार पंचे बीस या पाँच, देखिए कैसे भाग देंगे, इसको थोड़ा ध्यान देना है। जैसे पाँच को अगर भाग देना है तो दो दूनी चार करेंगे, ठीक है, यानी दो दूनी यानी दो का वर्ग क्या होता है चार, ठीक है। जैसे दस को अगर भाग देना है तो इसको ऐसे भाग देंगे, तीन तिया नौ, यानी तीन का वर्ग क्या होगा, नौ होगा, ठीक है। तो उसी प्रकार देखिए पच्चीस किसका वर्ग है, पाँच का वर्ग है, ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे पाँच। इसको चाहे ऊपर में इस प्रकार लिखें या यहाँ लिखें, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए ये दोनों क्या होता है, गुना होता है, तो पाँच पचे पच्चीस, तो वर्गमूल कितना हो गया, ये वर्गमूल हो गया पाँच। तो यहाँ लिखेंगे इसलिए रूट पच्चीस बराबर पाँच। देखिए जैसे आपसे पूछा जाए चार का वर्गमूल क्या होगा, चार का वर्गमूल तो आप कहेंगे रूट चार, यानी चार का वर्गमूल रूट चार होता है। या इससे बाहर करेंगे तो ऐसे लिखेंगे, देखिए दो गुना दो, जैसे रूट के अंदर में रहता है तो इसको तोड़ दिए, दो दूनी चार, ठीक है, जैसे जोड़ा बनता है एक तो बाहर आ गया, तो देखिए रूट चार बराबर क्या लिखें, दो, तो दो वर्गमूल हो गया, यानी चार का वर्गमूल रूट चार या दो बोल सकते हैं। तो उसी प्रकार देखिए पच्चीस का वर्गमूल इतना हो गया या पाँच बोल सकते हैं, यानी पच्चीस का वर्गमूल पाँच निकल गया, ठीक है। अब देखिए इक्यासी का वर्गमूल निकालना है तो देखिए किसका वर्ग है इक्यासी, तो देखिए नौ का वर्ग है, देखिए नौ का नौ बार पढ़ेंगे तो इक्यासी हो जाएगा, ठीक है। तो ये वर्गमूल निकल गया, तो इसलिए देखिए इक्या रूट इक्यासी यानी वर्गमूल इक्यासी, तो इक्यासी कितना वर्गमूल आ गया नौ, तो यहाँ आंसर आ गया नौ, यानी वर्गमूल कितना आ गया नौ, ठीक है। अब देखिए एक सौ चौवालीस है, इसको थोड़ा समझते हैं। देखिए एक चार चार इधर से जोड़ा बनाना है, देखिए इसमें दो अंक था, इसमें तीन अंक है, तो इधर से बार का निशान लगाना है, देखिए इसको बोलते हैं बार, ठीक है। तो ये देखिए जोड़ा बनाए, अब इधर इसका जोड़ा नहीं बन रहा है, ठीक है, तो इस पर बार लगा दिए। अब देखिए एक को पहले काटना है, एक को भाग देना है, तो एक को किससे गुना करेंगे, एक होगा एक से, ठीक है, तो यहाँ देखिए एक गुना, ये दोनों गुना होता है तो एक गुना एक, एक हो गया। अब एक में एक घटाएं क्या बचेगा, कुछ नहीं। इस तरह कट का निशान लगा दिया, शून्य भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ एक है तो यहाँ एक लिख के जोड़ देंगे, इसको प्लस कर देंगे, एक एक हो गया दो। ठीक है, अब देखिए भाग में क्या होता है, एक संख्या उतारते हैं, लेकिन यहाँ वर्गमूल में क्या करेंगे, जोड़ा उतारेंगे, एक बार में दो टो अंक उतारेंगे। ठीक है, अब यहाँ देखिए यहाँ क्या लिखेंगे, जैसे यहाँ अगर दो है एक लिखेंगे तो एक से गुना करेंगे तो इक्कीस होगा। अगर यहाँ दो लिखेंगे तो इसको दो से गुना करेंगे तो यहाँ लिख देते हैं दो, तो यहाँ भी क्या लिखेंगे दो। ठीक है, तो ये दोनों गुना होगा, देखिए इससे दो दूनी चार, फिर इससे ही गुना होगा दो दूनी चार, तो यहाँ से कट गया ये। ठीक है, यानी इसमें इसको घटा दिए। ठीक, तो इसलिए वर्गमूल कितना आ गया बारह। ऐसे लिखें या इस प्रकार रूट देके लिखें, एक ही बात है, इस प्रकार भी लिखें या ऐसे डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो वर्गमूल कितना आ गया बारह। ठीक है, इसी प्रकार देखिए अगर 225 का जैसे वर्गमूल निकालना है तो इधर से बार का निशान लगाएंगे, जोड़ा बनाएंगे, तो यहाँ से देखिए इसका जोड़ा नहीं बना, तो इसको पहले देखिए अब दो किसका वर्ग है, दो किसी का वर्ग तो नहीं है, तो एक से करें, एक से चलाएंगे। देखिए एक एकम एक, यानी एक को एक से गुना करेंगे इसको तो क्या आएगा, एक आएगा। अब दो में एक घटा देंगे, एक बचा। अब इसमें एक जोड़ देना, अगर यहाँ दो रहता तो दो यहाँ लिखते, यहाँ तीन रहेगा तो यहाँ तीन लिख के जोड़ना, यहाँ एक है तो एक लिखें, ये जोड़ेंगे तो दो आ गया। ठीक है, अब यहाँ से देखिए जोड़ा उतारना है तो एक सौ पच्चीस हो गया। अब यहाँ क्या लिखेंगे, थोड़ा दिमाग लगाइए, यहाँ दो है, अगर यहाँ आप दो लिखेंगे तो दो से गुना करेंगे तो कितना होगा, दो दूनी चार, दो दूनी चार, चौवालीस हो गया। अगर देखिए अगर यहाँ लिखेंगे तीन तो तीन से गुना करेंगे, तीन तीन नौ, दो तीन छः, उनहत्तर, बहुत कम हो रहा है। एक सौ पच्चीस लाने के लिए क्या करेंगे, देखिए अगर इसको चार से गुना करेंगे, चार चार सोलह, दो चौके आठ एक नौ, छियानवे हो रहा है, इसको पाँच से गुना करना होगा तो यहाँ लिखेंगे पाँच। देखिए पाँच पचे पच्चीस, इकाई अंक में क्या पाँच, इसका मतलब यहाँ पाँच से ही गुना करना हो। ये आपको समझाने के लिए सब किए हैं, हम चाहते थे इसको डायरेक्ट भी लिख सकते थे। तो यहाँ देखिए यहाँ लिखना है कितना पाँच, तो पाँच पचे कितना आ गया पच्चीस, पाँच दूनी दस दो बारह, तो यहाँ से ये कट गया, तो वर्गमूल कितना आ गया पंद्रह, ये हो गया वर्गमूल। ठीक है, तो वर्गमूल निकल गया पंद्रह। तो यहाँ लिखें इसलिए यानी दो सौ पच्चीस बराबर पंद्रह, यानी रूट के बाहर ये आ जाएगा पंद्रह, यानी दो सौ पच्चीस को आप ऐसे लिख सकते हैं, देखिए पंद्रह गुना पंद्रह, तो यहाँ जैसे जोड़ा बना एक तो बाहर आ गया, यहाँ से पंद्रह वर्गमूल हो गया। ठीक, अब देखिए सात सौ उनतीस, उसी प्रकार भाग देना है। तो देखिए इधर से बार का निशान लगाएँ, ये सात बच गया। तो देखिए एक गुना एक करें एक होगा, दो गुना दो करेंगे तो दो दूनी चार हो जाएगा, तीन गुना तीन करेंगे तो नौ, ज़्यादा हो जाएगा सात से, तो तीन गुना तीन नहीं करेंगे, दो गुना दो कर देंगे, यानी दो दूनी कितना हो गया चार, सात में चार गया कितना बचा, यानी इसमें इसको घटा दिए तो देखिए तीन बचा। अब देखिए जोड़ा उतारेंगे, अब यहाँ दो है तो यहाँ दो लिख देंगे, दो दो जोड़ेंगे कितना होगा चार। अब यहाँ क्या लिखेंगे जो ये तीन सौ उनतीस हो जाएगा, यानी यहाँ क्या लिखेंगे, जैसे यहाँ दो लिखेंगे दो से गुना करना होगा, पाँच लिखेंगे तो पाँच से, तो यहाँ इकाई अंक में नौ है तो दिमाग लगाइए थोड़ा कि यहाँ क्या लिखने पर गुना करेंगे कि इकाई अंक नौ होगा। तो यहाँ देखिए सात अगर लिख देंगे तो देखिए सती सती, तो यहाँ देखिए इसको गुना करिए, साती सती उनचास और सात चौके अट्ठाईस चार बत्तीस, तो ये कट जाएगा, तो वर्गमूल कितना आ गया सत्ताईस आ गया, ठीक है। उसी प्रकार देखिए अब एक हज़ार दो सौ छियानवे, बारह सौ छियानवे है, तो इधर से बारह का निशान लगाएंगे तो देखिए जोड़ा बनाएंगे। अब देखिए बारह किसका वर्ग है, किसी का वर्ग नहीं होगा, इससे कम क्या है, किसका वर्ग है, तो देखते हैं तीन का वर्ग है, चार का वर्ग तो सोलह हो जाएगा, तो तीन का वर्ग क्या होगा नौ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए बारह में नौ घटाएंगे तो कितना होगा, देखिए बारह में नौ घटाएंगे तीन, अब यहाँ से ये जोड़ा उतरेगा, वर्गमूल में हमेशा याद रखना इस प्रकार जोड़ा उतरेगा, तो यहाँ तीन का डबल हो जाएगा, तीन तीन छः, यानी तीन में तीन जोड़ दिए, यहाँ दो था तो दो जोड़े। अब यहाँ से देखिए, अब इसको देखिए यहाँ क्या लिखेंगे, जो देखिए यहाँ छः आएगा, तो थोड़ा दिमाग लगाइए, अगर कि इसको इकाई अंक छः लाना, अगर यहाँ दो लिखेंगे दो दूनी चार आएगा, तीन लिखेंगे तो नौ आएगा, पाँच लिखेंगे तो पाँच पचे पच्चीस, छः नहीं आएगा, यहाँ छः लिखेंगे तो आ जाएगा। देखिए छः लिखेंगे तो छः छः छत्तीस और छः, देखिए छः छः छत्तीस और तीन उनचालीस, उनतालीस हो गया। तो यहाँ से देखिए वर्गमूल कितना आ गया, छत्तीस आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए उदाहरण भाग एक और भाग दो एंड स्क्रीन में वीडियो आ गया होगा, उसको देख लें, ठीक है। ये वीडियो लंबा होने के कारण नेक्स्ट वीडियो में इसको हल कर दिए।